दोस्तों, अगर आपने नेशनल स्कॉलरशिप 2020-21 आपने फिलअप किया है लेकिन अभी तक आपको पेमेंट नहीं हुआ है और आपका जो स्टेटस शो कर रहा है नेशनल स्कॉलरशिप पे वो मेरिट लिस्ट में शो कर रहा है, यानी कि सेंड टू PFMS लिख कर रहा है, लेकिन फिर भी आपको पेमेंट नहीं हुआ है, तो किस तरह से आपको चेक करना है अपना स्टेटस PFMS पे, वो इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो आपको सिंपली अपना एंड्रॉयड मोबाइल ओपन करना है और यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा, उमंग एप्लीकेशन, ठीक है। तो प्ले स्टोर से आप उमंग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ उमंग एप्लीकेशन। जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च बार का एक ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आप रजिस्टर कर लेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। रजिस्ट्रेशन अगर आपका नहीं हुआ है इस एप्लीकेशन में तो रजिस्टर कर लेंगे। रजिस्टर करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक करना है PFMS, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिंपली PFMS लिख के सर्च कर लेना है। तो आपको यहाँ पे मैं बताऊंगा PFMS पे आपको क्या, आप वहाँ पे PFMS के वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको वहाँ पे शो नहीं कर रहा, रिकॉर्ड नो फाउंड लिख के आएगा, लेकिन यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि आपका क्या स्टेटस है PFMS पे। तो यहाँ पे आपको जैसे PFMS search करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, नो योर पेमेंट स्टेटस, ठीक है, और दूसरा है ट्रैक योर NSP payment. इनमें से दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जो आपको यूज़फुल लगे वो आप यूज चूज़ कर लेंगे। यहाँ पे फर्स्ट वाले पे अगर चूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर, बैंक नेम, उसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर इंटर करना होगा। जो भी आपका रजिस्टर है आपके NSP application में वही आपको यहाँ पे डिटेल्स इंटर करने हैं। बैक आते हैं और जानते हैं ट्रैक योर NSP पेमेंट पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको सिर्फ NSP application ID देना है, ठीक है, जो आपका आईडी था, और उसके बाद आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पे देना होगा। तो इसी से मैं चेक कर लेता हूँ ट्रैक योर NSP पेमेंट का जो है वो सेकेंड ऑप्शन पे, जिसमें हमको सिर्फ Application आईडी और मोबाइल नंबर ही देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैं इंटर करने के बाद सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। ओके, जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ जाएगा, welcome to, आपका जो नाम होगा वो आ जाएगा और जो भी आपका स्कीम होगा वो आपको यहाँ पे शो कर देगा। तो यहाँ पे बस आपको स्कीम पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरिट कम मीन्स और माइनॉरिटी वेलफेयर, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक जनवरी, ठीक है, under processing bank लिख के आया है और इसमें डिटेल्स में जानते हैं क्या है। तो यहाँ पे आपका पूरा डिटेल्स खुल के आ जाएगा, under processing bank CBS, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे बैंक नेम आपका होगा, जो भी आपका नाम है, और बेनिफिशरी नेम, पर्पस हो गया ये, ठीक है। और उसके बाद नीचे आपको आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रेडिट ट्रांजैक्शन आईडी दिया हुआ है, यानी कि आपका जो भी अमाउंट है अगर क्रेडिट हो गया होगा तो यहाँ पे आपको नंबर मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन हो सकता है कि आपको क्रेडिट नंबर मिल जाए लेकिन आपका बैंक जो है वो अभी तक डिपॉजिट ना किया हो, ठीक है। तो ये भी एक ऑप्शन हो सकता है। तो उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंक, सबसे नीचे में आप देख सकते हैं बैंक ट्रांजैक्शन डेट 20 मार्च शो कर रहा है, ठीक है। लेकिन आपको अभी तक नहीं मिला है तो आप कुछ दिन वेट कर सकते हैं। अगर आपका बैंक ट्रांजैक्शन डेट नहीं शो कर रहा है तो इसका मतलब आपको क्रेडिट अभी नहीं हुआ है, तो आप वेट कर सकते हैं, इसी मंथ या नेक्स्ट मंथ तक आपका क्रेडिट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहा होगा, आपको पता चल गया हो कि किस तरह से आपको चेक करना है। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल भी सब्सक्राइब करें। का कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, वहाँ पे आपको मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। Thank you for watching this video.